नमस्कार, ibn7 में आपका स्वागत है। भारतीय जनता पार्टी इन दिनों अपने विरोधियों की तरफ से काफी ज्यादा हमलों का शिकार हो रही है। BJP का क्या स्टैंड है, चाहे वो शेड्यूल सेक्युलरिज्म की बात हो रही हो, चाहे वो आरक्षण की बात हो रही हो, इन तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ पार्टी के महासचिव राम माधव जी हैं। राम माधव जी, शुक्रिया ibn7 से बात करने के लिए। प्रधानमंत्री बहुत दिनों तक चुप रहते हैं, प्रधानमंत्री मोनोलॉग करते हैं, प्रधानमंत्री सिर्फ अपनी मन की बात कहते हैं, दूसरे के मन की बात नहीं करते हैं। ये इल्जाम विपक्ष ने लगाए हैं, क्या कहेंगे आप?
इल्जाम लगाना विपक्ष का काम होता है। प्रधानमंत्री देश के, पूरे देश का नेता होते हैं। इस देश के 125 करोड़ जनता का वो मुखिया है। कब बोलना, क्या बोलना वे अच्छी तरह जानते हैं और देश के हित में जरूर वे विचार भी करते हैं, 24 घंटा काम भी करते हैं। आवश्यकता पड़ने पर जो उचित संदेश देना वो देते भी हैं।
विपक्ष उनके दादरी वाले बयान पर जिन्होंने खेद जताया, या गुलाम अली साहब के साथ जो कुछ हुआ मुंबई में उस पर उन्होंने खेद जताया, अफसोस जताया, विपक्ष संतुष्ट नहीं है। विपक्ष कह रहा है कि एक्शन लो, जिन लोगों ने कार्रवाई की है उनके खिलाफ प्रधानमंत्री को इनिशिएटिव लेते हुए एक्शन लेना चाहिए।
वे तो संबंधित राज्यों के लोग जो कार्रवाई करना है वो कर रहे हैं, करना चाहिए। प्रधानमंत्री जी ने उन चीज़ों पर अपनी असहमति जाहिर की है। जितना देश के प्रधानमंत्री के नाते उनको करना था उतना उन्होंने किया है। उस पर आगे बहस करना, उस पर टिप्पणी करना इसकी जरूरत नहीं है। और जो, जो कार्रवाई करना है जो भी है वो संबंधित राज्यों के एजेंसी से वो करेंगे।
क्या आपको लगता है कि महेश शर्मा, संगीत सोम के जो बयान आए दादरी कांड के बाद उचित थे?
कई बार बयानों को तोड़ मरोड़ कर भी लिया जाता है, उसके कारण गलत फहमियां कभी निर्माण होना संभव है। इसलिए मैं इतना ही कहूँगा कि ऐसे समयों पर एक तो बोलने वाले थोड़ा संभाल कर विचार करके बोले, दूसरा मीडिया भी तोड़ मरोड़ कर लोगों के बयानों को पेश ना करे, क्योंकि सबसे पहले मेरा ऑब्जेक्शन इस बात को लेकर है कि दादरी का घटना जैसे घटनाओं को एक मानवीय संवेदना से ही देखना चाहिए और उसको धर्म से जोड़कर जो बहुत बड़ी चर्चा आज भी चलती है, मानो कि Beef कोई हिंदू और मुसलमानों के बीच का कोई झगड़ा है, नहीं, इन चीज़ों को सभी सही परिप्रेक्ष्य में देखना चाहिए और आवश्यक संवेदना के साथ सबको व्यवहार करना चाहिए।
आपके नेताओं ने कहा छोटी घटना है दादरी को, क्या ये छोटी घटना है?
नहीं, इसलिए मैं कह रहा हूं ना, आप एक सेंटेंस को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट निकालेंगे तो एक शब्द को पकड़ के उन्होंने छोटा शब्द प्रयोग कर दिया।
जी। आप मीडिया, मीडिया को क्यों बोल रहे हैं, ये आप अपने नेताओं को बोलिए ना।
नहीं, इसलिए आप नहीं नहीं वो, वो तो जरूर देखो भाई, प्रधानमंत्री जी ने बिहार में सार्वजनिक सभा में कहा, कोई भी व्यक्ति, नेता हो, पत्रकार हो, टीवी स्टूडियो में बहस में बैठने वाले विद्वान हो, कोई भी हो, उनकी बात अगर सही नहीं है तो जनता को लेना नहीं चाहिए, ये बात स्वयं प्रधानमंत्री जी ने कह दिया है, और इसमें और क्या कहने की जरूरत है।
जी। क्या अब साक्षी महाराज जैसे लोग, साध्वी प्राची जैसे लोग इस तरह का बयान नहीं देंगे?
विचार करें सब लोग, विचार करें सब लोग। मैंने वही कह रहा हूं, मानवीय संवेदना ये बहुत आवश्यक होती है ऐसे घटनाओं के समय। बाकी स्वयं विचार करें सब सामाजिक जीवन में।
पार्टी के महासचिव हैं आप, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ कि ऐसे लोगों पर क्या एक्शन होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, एक एग्जाम्पल सेट करने के लिए।
जो देश में जिस प्रकार की विचार होना है उसका संदेश प्रधानमंत्री जी ने स्वयं दिया है। जहां तक पार्टी का प्रश्न है, हम मीडिया के सामने उसकी चर्चा नहीं करेंगे। हम पार्टी के अंदर जो बातचीत जिनसे जो करना है वो करते रहते हैं। इस संदर्भ में भी जो करना था वो किए हैं।
तो मैं उम्मीद करूं कि अब ऐसे बयान नहीं आएंगे।
मैं ये उम्मीद करूंगा कि ऐसी घटनाएं ही इस देश में ना घटे। यह दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, स्वयं प्रधानमंत्री जी ने कहा है, ऐसी परिस्थिति ही ना आए।
जी
आप केवल बयान तक क्यों रुक जाते हैं? मैं कह रहा हूं ऐसी घटना ही ना हो।
जी बिल्कुल। आगे बढ़ता हूँ। आजकल देश में एक नई बहस छिड़ी हुई है, बहुत तेज़ी से एक बहुत बड़ा संभ्रांत बुद्धिमानी वर्ग, बुद्धिजीवी वर्ग अपने तमाम पुरस्कारों को लौटाने की जैसे होड़ मची हुई है। उनके निशाने पर BJP है, BJP की विचारधारा है, संघ की विचारधारा है। आपको लगता है कि एक साथ एक नहीं कई दर्जन, अब तो दो दर्जन से ऊपर ज़्यादा लोग हो गए जिन्होंने अवार्ड्स लौटाने की घोषणा कर दी है। क्या हो गया इस देश को, क्यों ये सब कुछ हो रहा है?
देखिए, जिनको पेन को इस्तेमाल करना था वो पॉलिटिक्स को हथियार के रूप में नहीं लेना चाहिए। आप साहित्यकार हैं, आपके हाथ में कलम है, आपके दिमाग में विचार है, इस्तेमाल करो ना, लिख के देश के सामने रखो ना, आपकी क्या आपत्ति है। पर राजनीति का आश्रय लेना और इस प्रकार का कोई हम पुरस्कार को वापस करेंगे क्योंकि देश में ऐसे राजनीतिक माहौल है, ये कहना, इसके पीछे एक राजनीति का, मैं तो ये कहता हूं कि एक राजनीतिक मंशा दिखती है इसके पीछे। साहित्यकारों की शोभा नहीं देती है। भाई इस देश में कभी भी किसी भी समय दूसरी सरकार होती है, किसी साहित्यकार को आपत्ति हो सकता है, अपने साहित्यिक साधनों को प्रयोग करो ना। ये क्या तमाशा है कि आप पुरस्कार वापस कर रहा है, ये सब कर रहे हो, यानी आप सीधा सीधा राजनीतिक धरातल पर आने का प्रयास कर रहे हो। ये कतई अपेक्षित नहीं था। और मैं इसका कारण एक ही समझता हूं, आज इन वर्ग जिनको मैं एक जो इस देश की मुख्य विचारधारा से हटकर चलने वाले विचारधारा वाले मानता हूं, वे आज एक प्रकार का सफोकेशन महसूस कर रहे होंगे और कुछ करने का रास्ता नहीं दिख रहा है। वो अगर लिखते हैं तो कोई पढ़ने वाला भी शायद नहीं होगा, इसलिए इस प्रकार की कार्रवाई करो, ये बहुत अनुचित है, मैं इतना जरूर कहता हूं। बाकी विरोध करना है ना, इस देश में आजाद है, पूरा है ना, अभिव्यक्ति की आजादी है, लिखो, बोलो, बात करो टीवी पर।
तो सफोकेशन अगर महसूस कर रहे हैं तो एक बड़ी पार्टी होने के नाते देश की आपको आपको अप्रोच नहीं करना चाहिए
सफकेशन हमारे कारण नहीं, सफकेशन की जनता उन विचारों को स्वीकार करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं, इसलिए सफकेशन है। हम कुछ नहीं कर रहे उनको।
इस तरह। हाँ ठीक है, मैं मैं कह रहा हूँ कि उनको आपके प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए, अपनी बराबरी पे खड़ा करने के लिए आपकी आपको इनिशिएटिव नहीं लेना चाहिए। एक बड़ी पार्टी है, एक सरकार चलाने वाली पार्टी है, उनके मेंटल लेवल पे जाके उनको समझें समझाएं कि इस तरह का विरोध ना हो।
संभव है ना, बिल्कुल बिल्कुल ये संभव है। तब जब कलम को शस्त्र बनाकर चलने वाले कलम के रास्ते पर चलते तो ये संभव है, बातचीत हो सकती है। कलम वाले पॉलिटिक्स करने लगते हैं, राजनीति करने लगते हैं, तो ये संभव नहीं होगा। और इस देश में भाई भिन्न विचारधारा रखने वाले, हमसे असहमति रखने वाले तमाम लोग होते हैं, राजनीतिक क्षेत्र में भी होते हैं, बाहर भी होते हैं, उनसे संवाद हो सकती है, पर वो राजनीति करने लगेंगे साहित्यकार, कैसे होगा?
तो ये कांग्रेस के इशारे पर हो रहा है। आपके जवाब से दो सवाल और निकलते हैं। पहला, क्या BJP का विरोध करने वाली कांग्रेस या लेफ्ट के इशारे पर ये तमाम विरोध हो रहा है साहित्यकारों का?
तो ये प्रश्न, इस प्रश्न का उत्तर वो स्वयं दे, क्योंकि इस देश में इस प्रकार की दुर्भाग्यपूर्ण घटनाएं, मैं इनको इनको इस देश का वर्तमान की वास्तविकता बिल्कुल नहीं मानता। ये एक्सेप्शंस है, हर समय इस प्रकार की दुर्भाग्यपूर्ण घटनाएं चिटपुट इधर उधर होते रहे हैं। भाई मैं हैदराबाद का ताल्लुक रखता हूं, हैदराबाद में तस्लीमा नसरीन जी की का कार्यक्रम हो रहा था, तो सीधा सीधा वहां के एमएलए जाके उनके ऊपर फिजिकल अटैक किया, ये घटना हुई है। उससे पहले आ, हमारे देश में और भी कई तमाम इस प्रकार की घटना, अरुण शौरी पर कालिका फेंकी गई है, तब आपने क्यों साहित्य पुरस्कार <laughs> वापस नहीं कर दिया? इस देश में दंगा बहुत बार होता है, पहले भी हुआ, दुर्भाग्यपूर्ण है, हम सबको निंदा करनी चाहिए, हम भी करते थे, आप भी करते थे, आप तब क्यों वापस नहीं किए?
क्या BJP को बी BJP ने अपने प्रधानमंत्री का चेहरा प्रोजेक्ट कर चुनाव लड़ा, नरेंद्र मोदी का चुनाव जीता, दो सौ बयासी सीटें आई।
ये राजनीति हो रही है भैया सीधा।
क्या ये उस मैंडेट का विरोध हो रहा है जिसको थंपिंग मेजोरिटी मिली इन चेहरों के द्वारा?
उस मैंडेट जो थंपिंग मैंडेट था, आज भी उतना थंपिंग सपोर्ट प्रधानमंत्री मोदी जी के प्रति देश के अंदर है।
20-25 क्या पीएम को इनके बारे में भी बोलना चाहिए, अप्रोच करना चाहिए?
पीएम पूरे 125 करोड़ देश की जनता की चिंता करते हैं, उनमें इन ये लोग भी है, पर इन लोगों को स्वयं सोचना चाहिए कि क्या उनकी व्यवहार ठीक है कि नहीं।
ठीक है, शिवसेना को आप सहमत है जो कुछ हुआ सुधीन्द्र कुलकर्णी के साथ मुंबई में?
नहीं है, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा है उस प्रकार की गतिविधि सही नहीं है। विरोध दर्ज करने का हमारे लोकतंत्र में कुछ जायज तरीके हैं, उनका ही सहारा अपनाना चाहिए था।
पर शिवसेना ने तो यहाँ तक कह दिया अपने कल के बयान में, संजय राउत ने प्रधानमंत्री की जोड़ दिया उन्होंने गोधरा घटना के साथ, जिस चीज़ को BJP भूलना चाहती है, आगे बढ़ना चाहती है, उसको शिवसेना गोधरा के साथ नरेंद्र मोदी जी का नाम जोड़ती है।
गोधरा जैसी घटनाओं को इतिहास में, गोधरा में जिस प्रकार की घटना हुई है रेल डब्बे में, वो इतिहास में दुनिया भूल जाएगी ऐसा नहीं होता है। वो इतिहास में वो चीजें पन्ने रहेंगे, वो दुर्भाग्यपूर्ण पन्ने हैं, वो रहेंगे, पर उनके कारण प्रधानमंत्री की कोई एक पहचान बनी है, ये कहना सही नहीं है, ये आकलन सही नहीं है। इस देश में और दुनिया में प्रधानमंत्री की ये जो पहचान बनी है गुजरात की विकास गाथा के कारण बनी है और पिछले एक साल में देश को जिस विकास के पथ पर प्रधानमंत्री ले जाना चाहते हैं उसके कारण प्रधानमंत्री का देश और दुनिया में पहचान बनी है।
तो संजय राउत के आप बात की, उनकी नाराजगी दिखाई शिवसेना के साथ,
देखिए भाई, विपक्ष यानी सत्ता के यानी राजनीतिक क्षेत्र में दल अनेक प्रकार के बयानें देती है। हर बयान पर तो हम दिल्ली से प्रतिक्रिया दे देंगे ऐसा नहीं होता है। वहाँ महाराष्ट्र में महाराष्ट्र में हमारी सरकार उन, उस परिस्थिति को हैंडल करेगी, अच्छी तरह कर रही है।
पर आपके साथी हैं, 25-30 साल से आपके साथी हैं,
हमारे
25-30 साल से आपके साथी है शिवसेना, उसके बावजूद भी ये कह रही है, किसी विपक्ष ने नहीं कहा है बात ये शिवसेना कह रही है।
है ना, है ना, समय नहीं, समय समय पर हम दोनों के बीच विचारों की भिन्नता भी रही है समय समय पर, पर विचारों की भिन्नता होने पर भी साथ चलते वही हमारे असली उदार व्यवहार का प्रतीक है।
तो ये गठबंधन चलेगा अभी, सरकार चलेगी अभी महाराष्ट्र में,
नहीं, हमारी महाराष्ट्र की सरकार तो एकदम स्थिर है, पक्का चलेगी। वो कहाँ से प्रश्न आ गया?
शिवसेना शिवसेना साथ है आपके,
अरे साथ तो है ना।
क्योंकि काफी ज्यादा एम्बेरसमेंट, काफी ज्यादा एम्बेरसमेंट हुआ पिछले 48 घंटे में BJP के लिए अपने सहयोगी से।
आपको कोई और जानकारी मिली तो मालूम ना मुझे, मेरे पास नहीं। देखिए देखिए ऐसा है, उस घटना के संबंध में जो घटना मुंबई में हुई, उस घटना के संबंध में उनका एक पक्ष था, हमारा एक पक्ष है।
हम्म,
हमने कहा आपके पक्ष से हम सहमत नहीं है, बस समाप्त है। वो कोई सरकार के विषय को लेकर नहीं है, ये घटना दूसरे बाहर के विषय है वो।
अच्छा चलिए, आरक्षण पर भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस में दो राय क्यों दिखाई दे रही है? आप आरएसएस में रह चुके हैं, आप भारतीय जनता पार्टी के महासचिव हैं, आप प्रधानमंत्री के साथ बहुत नज़दीकी तौर पे काम करते हैं, इसलिए मैं ये पूछ रहा हूँ कि ये एक मुद्दे पर दो अलग-अलग विचार क्यों दिखाई दे रहे
मैं आरएसएस में बहुत वर्षों से रहा हूँ, मेरे बचपन से रहा हूँ। मैं संघ में, संघ के प्रस्ताव वगैरह बनाने के काम में भी मैं सक्रिय रहा हूँ।
हैं? जी जी
मैं स्वयं जानता हूँ कि आरएसएस पहले भी आज भी वर्तमान की जो रिजर्वेशन व्यवस्था है इसको जारी रखने की आवश्यकता को बाकायदा बिल्कुल महसूस करती है, क्योंकि जिस उद्देश्य से उस व्यवस्था लाई गई थी उस उद्देश्य की पूर्ति होनी है। कुछ समाज के शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, अन्य वर्ग जो पिछड़े हुए हैं उनके विकास के लिए एक व्यवस्था है, वो जारी रहना है। यह बात पर महा मेरा जहां तक जानकारी है आरएसएस में भी कोई दूसरा राय नहीं है। जहां तक भाजपा का प्रश्न है, हमने बार बार कहा है वर्तमान राज जो रिजर्वेशन व्यवस्था है यह जारी रहनी चाहिए, इसी के हम पक्षधर है। मैं प्रश्न पूछता हूं, कांग्रेस पार्टी के नेता बड़े सीनियर लीडर्स खुलकर ये कह रहे हैं कि रिजर्वेशन व्यवस्था में परिवर्तन चाहिए, आर्थिक आधार पर आना चाहिए।
बिल्कुल।
ये लोग हैं लालू प्रसाद और नीतीश कुमार के साथ गठबंधन में है, वो चाहते हैं कि रिजर्वेशन व्यवस्था को चेंज कर दे, बदल दे, उसको हटा दे। हम कह रहे हैं कि ये व्यवस्था जारी होना है, इसमें संघर्ष कहाँ है? हमारे स्टैंड तो क्लियर है।
मोहन भागवत जी के बयान पर लालू यादव ने उसको मुद्दा बना लिया, हर रैली में बोले अगड़े और पिछड़ों की लड़ाई है, आरक्षण मेरी जान से जाएगा, मैं अपनी जान दे दूंगा आरक्षण को लेकर। इस तरीके का बयान देकर क्या लगता है कि सरसंघ चालक का बयान गलत वक्त पे आ गया, चुनाव के दौरान नहीं आना चाहिए था?
लालू प्रसाद जी राजनीति कर रहे हैं, वो भी चुनावी राजनीति कर रहे हैं।
और चुनाव के समय और कोई मुद्दा नहीं मिलने पर इस प्रकार जो नहीं बताया गया, जो नहीं बोला गया, उसको तोड़ मरोड़ करके उसको मुद्दा बनाने का एक असफल विफल प्रयास लालू प्रसाद कर रहे हैं। बिहार में लालू प्रसाद जी और नीतीश कुमार जी को सच में साहस और हिम्मत से चुनाव लड़ना है तो विकास के मुद्दे पर लड़े। और जहां तक रिजर्वेशन का प्रश्न है, किसी को जान देने की जरूरत नहीं है, यह व्यवस्था जारी रहेगी। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा हमारा कोई इरादा नहीं इसको बदलने का, ये व्यवस्था जारी रहेगी। तो जान उस पर क्यों देना, जान देना है तो विकास के मुद्दे पर दो ना। चलो हम सब मिलकर जब बिहार के विकास के लिए लड़ेंगे।
तो लालू यादव बार बार अगड़े पिछड़े की लड़ाई कर रहे हैं। उन्होंने यहाँ तक कहा कि अगर BJP और संघ वाकई में पिछड़ों की हितैषी है तो सरसंघ चालक कोई पिछड़ा क्यों नहीं बनता है?
नो, इसका देखिए, हमारे सरसंघ चालक कौन कौन थे मैं जानता हूं, और इसकी जाति के साथ मैं जोड़ना बिल्कुल नहीं चाहता, जाति केंद्रित बहस हम नहीं करना चाहते। इसका अर्थ ये नहीं है कि हम किसी जाति विशेष के विरोधी है या पक्षधर नहीं, ऐसा नहीं है। हमारे सरसंघ चालकों में अलग अलग जाति के लोग रहे, पर इस बहस में हम कभी कभी नहीं जाते, कभी कभी नहीं जाते इस प्रकार की बहस में।
कोई पिछड़े भी पिछड़े भी रहे, ठीक।
भाई मैं एक बात पूछ लेता हूं, इस देश का आ, कई ऐसे दल है जिन्होंने वर्षों तक शासन किए हैं, हमेशा तो तथाकथित सवर्ण लोगों के हाथों में रहे हैं। ये कोई बहस होता है क्या भाई? एक संस्था उसका नेतृत्व, एक पार्टी उसका नेतृत्व किसी के हाथ में रहता है। भाई उनके पार्टी में एक ही जाति के नेतृत्व हमेशा रहा है, लालू प्रसाद के नेतृत्व में भी पूछ सकता हूं कि आपके आपके पार्टी में कोई दूसरे जाति के व्यक्ति को नेतृत्व मिलता है क्या कभी भी? आप आपकी पत्नी यही चलाएंगे पूरे बिहार को, आप बच्चे भी आ जाएंगे, और दामाद आता था उसको नाराजगी हो गई तो वो चला गया।
और अब उनके बच्चे भी आ रहे हैं।
यही ये मैं बहस शुरू कर दूं? मैं कह रहा हूं ये ट्रैप है, वो इसमें हमको खींचना चाहते हैं क्योंकि उनके पास मुद्दे नहीं है।
विकास के बाद
लालू प्रसाद अराजकता का, जातीय राजनीति का, विध्वंस का प्रतीक है, इसलिए उनके साथ बहस में हम ज्वाइन नहीं करेंगे, हम विकास की बहस करेंगे।
कुछ मुद्दे में विदेश नीति से ज़रूर जुड़ा हुआ पूछूंगा, क्योंकि आप बहुत क्लोजली प्राइम मिनिस्टर के साथ काम करते हैं। आ, नेपाल में जो कुछ हुआ, क्योंकि बिहार में चुनाव चल रहे हैं, मधेशी का मामला बहुत इंपॉर्टेंट है, मधेशी को लेकर हिंदुस्तान ने एक लड़ाई भी लड़ी, उनके नए संविधान में जगह मिलनी चाहिए, नहीं हो पाया, इसको आप किस तरीके से देखते हैं?
नेपाल एक नया संविधान को लेकर आगे बढ़ने का एक महत्वपूर्ण एक पहलू नेपाल में प्रारंभ हुआ है। हमारी शुभेच्छा है नेपाल के अंदर उन्हीं के समाज के, नेपाल के ही एक वर्ग में असंतोष है। हम पहले भी कहते रहे, आज भी हमारा यही कहना है, वे भारत के नागरिक नहीं है, वो नेपाल के नागरिक है। मधेशी जितना पहाड़ी लोग नेपाली नागरिक है उतना ही मधेशी भी नेपाल के नागरिक है।
बिल्कुल मधेशी।
उनकी कोई चिंताएं हैं, वो आंदोलन अगर 60 दिन से कर रहे हैं कि उनकी चिंता करना नेपाल के नेतृत्व का कर्तव्य है। अब इसके लिए भारत को दोषी ठहराना ये उचित नहीं होगा, ये उनका आंतरिक विषय है, वो संभाले उसको।
आप, अ, अ-, अमेरिका से जुड़े हुए एक आध सवाल करना चाहूँगा। उनकी रिपोर्ट आई है आज कम्युनल हार्मनी पर, रिलीजियस फ्रीडम पर, और वो भारत पर टिप्पणी करते हैं जो विपरीतात्मक टिप्पणियां हैं कि पिछले दो मई 2014 के बाद जिस तरीके से माइनॉरिटीज़ पर हमले हुए, उनके प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहे हैं। आपको लगता है कि अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर दादरी जैसी घटना के बाद भारत की छवि खराब होती है?
हमारा एक स्टैंड रहा है कि भारत के आंतरिक विषयों पर हम किसी और देश हस्तक्षेप करें, इसका हम कभी स्वागत नहीं करते। पर इसका यह भी है कि किसी देश को अपनी बात रखने से हम रोक भी नहीं सकते हैं। अ, भारत के अंदर विशेषकर पिछले सवा साल में जब से हमारी सरकार आई है, सांप्रदायिक सद्भाव सौहार्द निर्माण करने का पूरा प्रयास एक प्रकार से बहुत व्यापक सफल प्रयास हमने किया है। एक दंगा मुक्त सवा साल एक केवल उत्तर प्रदेश को छोड़कर, मैं एक राज्य को इसलिए छोड़ रहा हूं क्योंकि उस राज्य में कुछ घटनाएं हुई थी पिछले एक साल में, उस राज्य को छोड़कर बाकी व्यापक देश में एक अच्छा शांतिपूर्ण माहौल हमने, अ, कायम रखा है। प्रधानमंत्री बार-बार उन्होंने कहा कि एक, अ, 125 करोड़ जनता एक रहे, एक देश के रूप में जीवन, अ, चलाए, उसी सूत्र पर हमारा प्रयास रहेगा। किसी देश को कुछ गलतफहमी है तो दूर कर देना अच्छा रहेगा।
मैं तो इसमें एक चीज़ और पूछूँगा कि जब अमेरिका में ब्लैक्स पर हमले हो रहे थे इन दिनों में, तो भारत को अपनी रिपोर्ट नहीं देनी चाहिए कुछ उनके बारे में कि आप क्या ये सब चलता है?
नहीं, जो चीज हम
<laughs> वो हमारे यहाँ बोल सकता है, हम क्यों नहीं बोल सकते उनके बारे में?
नहीं, बिल्कुल, जो चीज हम हमारे देश के संदर्भ में नहीं चाहते हैं तो वो हम दूसरों के साथ क्यों करें। और हर देश अपने देश के विभिन्न समुदायों के और अपने देश की माइनॉरिटीज की चिंता करे तो ज़्यादा अच्छा, अच्छा होगा, बजाय कि कोई ग्लोबो कॉप का या दुनिया का जो आप बहुत बड़ा कोई जज बनकर बैठने से अच्छा अपने चिंता करें। सब लोग अपनी चिंता करेंगे जो स्वाभाविक है। अच्छा ये
देखिए, मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। मैं वही दादरी जैसी घटनाएँ, साहित्यकारों का अवार्ड लौटाना, ये सब इमेज क्या अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर भारत की छवि को खराब कर रहे हैं, कमजोर कर रहे हैं?
लगता है कि प्रयास, दादरी की घटना दुर्भाग्यपूर्ण है भाई, ये होना नहीं चाहिए था।
हम्म, ठीक है।
पर जो साहित्यकार वगैरह कर रहे हैं, आउट ऑफ डेस्परेशन जो कर रहे हैं, यह लगता है कि आज दुनिया में भारत की जो अच्छी छवि बनी है पिछले एक डेढ़ साल के प्रधानमंत्री के प्रयास के चलते, उसको नष्ट करने के इरादे से कर रहे हैं क्या, ऐसा शंका हमको लगती है। इसलिए मैं कह रहा हूं इनकी मनीषा क्या है आखिर। भाई इस देश में सिख, सिख समाज पर इतने बड़े दंगे हुए, कोई साहित्यकार तो कोई वापस नहीं किया। और अनेक घटनाएं हुई ना, पिछले 20 साल का भी इतिहास देखेंगे तो अनेक घटनाएं इस देश में हुई है, कभी किसी ने वापस किया ऐसा मुझे नहीं लगता। पार्लियामेंट पर अटैक हो गया इंडिया में, कितने साहित्यकार रिटर्न दिए थे साहित्य सम्मान।
तो ये लगता है कि भारत की छवि को खराब करने का प्रयास हो रहा है।
आजकल तो कांग्रेस पार्टी आप पर पर्टिकुलरली हमला करती है ये कहते हुए कि प्रधानमंत्री की जो विदेशों में सभाएं होती हैं एनआरआईज के बीच में, उसमें BJP के एक महासचिव जाते हैं, सारा अरेंज करते हैं, इसकी जांच होनी चाहिए, कांग्रेस ने बाकायदा कहा था। आप उस पर क्या टिप्पणी करना चाहेंगे?
<laughs> ऐसा है, वो सभाएं वहाँ के, अ, इंडियन कम्युनिटी पूरा मिलकर करती है। जहाँ जहाँ ये सभाएं होती है वह पूरी इंडियन कम्युनिटी करती है, ये कोई BJP का इवेंट भी नहीं होता है। पूरा कम्युनिटी चार चार सौ संगठन एक साथ होकर करते हैं। हम बिल्कुल ऑर्गेनाइजर्स में हम बिल्कुल कोई नहीं होते हैं। कुछ मदद करने की दृष्टि से कभी हम एक आध बार हम गए होंगे तो गए होंगे, बाकी तो आजकल तो हमारे जाने की भी जरूरत नहीं पड़ती है, उतना अच्छा स्वयं ही ऑर्गेनाइज कर लेते हैं। मैंने मैं कांग्रेस की, कांग्रेस की, कांग्रेस की चिंता इस बात की है कि उनके प्रधानमंत्री जाते थे <laughs> तो अब एम्बेसी में 500 लोगों को बुलाना एम्बेसडर को बहुत बड़ा मुश्किल कार्य हो जाता था।
पर वो तो कह रहे हैं कि जाते हैं, राम माधव हमेशा जाते हैं।
आज ना एम्बेसी ना कोई भारत का सहयोग, स्वयं इंडियन कम्युनिटी कर लेता है बड़ा बड़ा कार्यक्रम। तो एक प्रकार से मैं क्या कहूँ, उनके, उनके कंप्लेंट्स होना स्वाभाविक है। अन्यथा ये कार्यक्रम पूरे कम्युनिटी का कार्यक्रम है, कोई पार्टी का कार्यक्रम बिल्कुल नहीं है।
थोड़ा बहुत सहयोग आपने कहा, कैसा सहयोग आप करते हैं जब आप जाते हैं?
नहीं, हमको, हम उनको पहले करते थे, अभी तो हम वैसे वही तो मैं कह रहा हूँ, अभी तो हमको जाने की जरूरत भी नहीं पड़ती है। पहले पहले भाई इसको एक पार्टी या किसी विशेष समुदाय का कार्यक्रम ना करो, इसका पूरा कम्युनिटी का, एंटायर इंडियन कम्युनिटी का इवेंट बनाओ। इसमें थोड़ा हम उनको, अ, गाइड करने के लिए जाते थे। बाकी पूरी तैयारी फर्स्ट इवेंट से लेकर सभी कार्यक्रमों में पूरी तैयारी लोकल कम्युनिटी करती है। पूरे जनता को इकट्ठा करना, प्रचार करना, सभी संगठनों को साथ लाना।
जैसे लंदन में होने वाला है या सिंगापुर में होने वाला है।
हाँ, तो हम तो बिल्कुल, हम इंडिया में बैठे हुए हैं, कार्यक्रम की पूरी तैयारी चल रही है, वहाँ कम्युनिटी एक होकर कर रही है।
एक, एक आखिरी सवाल जरूर पूछूं जी,
ये दुर्भाग्यपूर्ण बात इससे समझ, समझना चाहिए भाई, जहां भारत की इतनी प्रतिष्ठा गरिमा होती है कि नंबर वन इंडियन कम्युनिटी अपना caste differences, language, state differences भूलकर एक होकर इतने बड़े पैमाने पर भारत के साथ जुड़ रही है, एक हो रही है, एकता आ रहा है, उसका स्वागत करना चाहिए। उससे कितना जलन क्यों होता है कांग्रेस को? ये बहुत अनफॉर्चुनेट है।
एक आखिरी सवाल, आ, बिहार में खुदा न खास्ता अगर आपके पसंद के नतीजे नहीं आए तो क्या ये मैंडेट होगा BJP के अगेंस्ट, नरेंद्र मोदी के अगेंस्ट?
बिहार में हम अच्छी मेजॉरिटी के साथ सफल होंगे और बिहार में एनडीए की सरकार बनेगी, इसका पूरा विश्वास भरोसा हमें है। ये कोई दिल्ली में बैठकर कोई सेफालॉजी के आधार पर मैं नहीं कह रहा हूँ, ग्राउंड सिचुएशन से जो हमको आकलन आता है उसके आधार पर कह रहा हूँ, पूर्ण बहुमत प्राप्त करके एनडीए की सरकार बिहार में बनेगी। इसलिए आपका प्रश्न इस समय मुझे रिलेवेंट नहीं लगता।
क्योंकि बार-बार नीतीश कुमार, लालू यादव इस चुनाव को बना रहे हैं नरेंद्र मोदी के कामकाज का मैंडेट, क्या ये दिल्ली की पूरी सरकार के कामकाज का मैंडेट बिहार में तय होगा?
अ, जो चुनाव में जो मुद्दा जिनको उठाना, जैसे Lalu Prasad Yadav तो कोई मैंडेट की बात ही नहीं कर रहे, वो जातिवादी राजनीति ही कर रहे हैं, तो अपना अपना मुद्दा उठाएंगे। उनको अपना कामकाज दिखाने के लिए अगर नहीं है तो दूसरों के कामकाज के ऊपर टिप्पणी करके चलाना पड़ता है नीतीश कुमार को। उसको मैं क्या कह सकता हूँ, उनकी क्या रणनीति होनी चाहिए। बट बिहार का चुनाव बिहार के विकास को मुख्य मुद्दा बनाकर होना चाहिए, ये हमारा मत है और उसके आधार पर हम कर रहे हैं चुनाव की वहाँ पूरी रणनीति हमारी।
क्योंकि आपने सरकार बना दी है तो मुख्यमंत्री तो BJP का ही होगा ना,
स्वाभाविक है, वो, वो सारे
बिहार का नेता होगा कि दिल्ली से भेजा जाएगा?
नहीं तो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने स्वयं कहा है बिहार का व्यक्ति वहाँ का मुख्यमंत्री होंगे, स्वयं बताया।
जो <laughs> तो जो केंद्र में मंत्री हैं वो नहीं होंगे ना? <laughs>
वहाँ जो 130, 140 जितने विधायक चुनकर आएंगे वो सब मिलकर इन सारे विषयों पर उचित निर्णय करेंगे, आपको मालूम होगा।
चलिए, शुक्रिया। Thank you Ram Madhav ji, thank you so much.
Thank you, thank you ji. Bharat के प्रधानमंत्री के साथ जुड़ने का मतलब भारत के साथ जुड़ रही है और ये।